हेलो एवरीवन, आज हम लोग देखेंगे special science सीरीज का सेट नंबर थ्री, जो कि किसी भी State PCS, Bihar Daroga mains, BSSC CGL, UP police या किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो आते हैं पहले क्वेश्चन पे। प्लैंक के स्थिरांक और कोणीय गति के लिए आयामी सूत्र है। The dimensional formula for Planck's constant and angular momentum are. तो इसे सॉल्व कैसे करना होता है, तो सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि किस फॉर्मूला में प्लैंक्स कांस्टेंट आता है। तो सबसे पहले हम लोग निकालेंगे प्लैंक्स कांस्टेंट का डायमेंशनल फार्मूला। तो कौन से फार्मूला में प्लैंक्स कांस्टेंट आता है? E equal to H nu. Nu क्या है? फ्रीक्वेंसी है। एच क्या है? प्लैंक्स कांस्टेंट है। ई क्या है? एनर्जी है। तो हम क्या निकालेंगे यहाँ पे? प्लैंक्स कांस्टेंट का डायमेंशनल फार्मूला। तो एच को लिख सकते हैं ई अपॉन न्यू। न्यू क्या है? फ्रीक्वेंसी है, और फ्रीक्वेंसी क्या होता है? वन अपॉन टी के बराबर। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे E divided upon one upon T. T ऊपर आ जाएगा तो इसे ऐसे लिख सकते हैं E multiply by T. E क्या है? एनर्जी है, तो इसे ऐसे लिख सकते हैं half M V square multiply करेंगे टी से। वेलोसिटी क्या होता है? डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, तो इसे ऐसे भी लिख सकते हैं। कांस्टेंट जो है ना, इसे इग्नोर करो आप, एम एल अपॉन टी का whole square multiply by T. जब आप इसे सॉल्व करोगे तो ये क्या हो जाएगा? M L square upon T square multiply by T. तो एक टी कैंसिल हो गया यहाँ से, क्या बचा? एम एल स्क्वायर, टी ऊपर चला जाएगा तो टी का पावर माइनस वन। ठीक है, अब देखो क्या करना है। मास को हम लोग कैपिटल एम से डिनोट करते हैं, कैपिटल एम से। एल क्या है? लेंथ है, तो लेंथ को कैपिटल एल से डिनोट करते हैं, तो कैपिटल एल यहाँ पे लिख दिया। पावर क्या है? टू है, तो एम एल टू। और समय को कैपिटल टी से डिनोट करते हैं, तो यहाँ पे टी लिखेंगे, और पावर क्या है? माइनस वन है। तो जो प्लैंक कांस्टेंट है इसका डायमेंशनल फॉर्मूला क्या हो जाएगा? M L two T minus one. कैसे हुआ? Energy equal to H nu, H equal to E upon nu लिख सकते हैं। फ्रीक्वेंसी क्या होता है? वन अपॉन टी, तो फ्रीक्वेंसी की जगह पे हमने लिख दिया वन अपॉन टी, तो टी ऊपर चला जाएगा तो क्या हो जाएगा? E multiply by T. Energy को लिख सकते हैं हाफ एम we square. यहाँ पे कांस्टेंट से कोई फर्क नहीं पड़ता, कांस्टेंट को इग्नोर कर दो। वेलोसिटी क्या होता है? डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, इसका स्क्वायर हो जाएगा मल्टीप्लाई बाई टी। जब आप इसे सॉल्व करोगे तो क्या आ जाएगा? एम एल स्क्वायर टी का T to the power minus one.
अब हमें क्या लिखना है, डायमेंशनल फार्मूला लिखना है। तो एम क्या है, मास है ना, मास को कैपिटल एम से डिनोट करते हैं तो एम हो गया। एल क्या है, लेंथ है, तो लेंथ को कैपिटल एल से डिनोट करते हैं तो एल का पावर टू हो गया। ठीक है, समय है, समय को कैपिटल टी से डिनोट करते हैं तो टी का पावर माइनस वन। ये हमारा क्या होता है, क्या होता है, डायमेंशनल फॉर्मूला होता है। तो जो प्लैंक कांस्टेंट का होगा वो क्या हो जाएगा, M L two T minus one. Option A पे आते हैं, ये क्या है, M L two T minus two है, तो ये तो गलत हो गया। ऑप्शन सी पे आते हैं, M L three T one है, तो ये भी गलत हो गया। ऑप्शन डी पे आते हैं, M L T minus one, लेकिन जो प्लैंक कांस्टेंट है इसका डायमेंशनल फार्मूला क्या है, M L two T minus one, तो ऑप्शन डी भी आपका गलत हो गया, तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, M L two T minus one. अब देखते हैं किसका, एंगुलर मोमेंटम का। ठीक है, अब एंगुलर मोमेंटम का डायमेंशनल फार्मूला निकालेंगे। तो एंगुलर मोमेंटम का फार्मूला क्या होता है, आर क्रॉस पी। पी क्या है, लीनियर मोमेंटम है, और लीनियर मोमेंटम जो होता है एम वी के बराबर होता है, तो इसे ऐसे भी लिख सकते हैं एम we are. ठीक है, मैं ज़्यादा डीप में नहीं बता रहा, फॉर्मूला बता रहा हूँ। तो एंगुलर मोमेंटम किसके बराबर होगा, एम we are के। एम क्या है, मास है, वेलोसिटी को लिख सकते हैं डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, मतलब लेंथ अपॉन टाइम लिख सकते हैं। वेलोसि-, जो वेलोसिटी है इसको लिख सकते हैं लेंथ अपॉन टाइम। आर क्या है, लेंथ है, तो इसे एल से डिनोट कर सकते हैं, तो ये क्या हो जाएगा। अब देखो क्या करना है, एम क्या है, मास है ना, मास को कैपिटल एम से डिनोट करेंगे, L multiply by L, L square हो जाएगा, तो लेंथ को कैपिटल एल से डिनोट करेंगे तो एम एल स्क्वायर हो जाएगा। नीचे क्या है, टी है ना, तो M L square by T, समय को कैपिटल टी से डिनोट करेंगे, और जब ये टी ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, M L two T minus one. ये आपका क्या हो गया, डायमेंशनल फॉर्मूला हो गया किसका, एंगुलर मोमेंटम का। तो हम लोग यहाँ से एक चीज़ और सीख रहे हैं, प्लैंक्स कांस्टेंट और एंगुलर मोमेंटम का जो डायमेंशनल फार्मूला होता है वो क्या होता है, सेम होता है। तो यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। अब आपके लिए एक होमवर्क है, आपको बताना है काइनेटिक एनर्जी का डायमेंशनल फार्मूला क्या होता है। ठीक है, काइनेटिक एनर्जी का डायमेंशनल फार्मूला क्या होता है, इसके अलावा फोर्स का क्या होता है, फोर्स का क्या होता है, कैसे निकालना है, सिंपल सा बेसिक कॉन्सेप्ट है। एफ इक्वल टू क्या होता है, मास इंटू एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन क्या होता है, velocity, change in velocity, uh, with respect to time, तो we upon T लिख सकते हैं। और वेलोसिटी क्या होता है, वेलोसिटी आपका होता है डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, तो एल डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, लेंथ होता है ना, तो एल से मैंने डिनोट कर दिया, और नीचे जब टाइम आएगा तो नीचे टी स्क्वायर हो जाएगा बस। अब इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि इसका डायमेंशनल फार्मूला क्या होगा फोर्स का। अगले क्वेश्चन पे आते हैं।
विस्थापन के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? Which of the following statement is incorrect for displacement. तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट देख लेते हैं कि डिस्प्लेसमेंट क्या होता है और डिस्टेंस क्या होता है। मान लो कोई एक पॉइंट यहाँ पे ए है और यहाँ पे कोई पॉइंट दूसरा पॉइंट है बी है। तो एक बंदा है जो ए से डी तक चला, फिर डी से सी तक चला, यहाँ पे सी पॉइंट है, फिर सी से एफ तक चला, फिर एफ से बी के पास आया। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि इस आदमी ने टोटल कितना डिस्टेंस कवर किया, तो आंसर क्या होगा? A D, A D plus D C plus C F plus F B. तो ये क्या हो गया, हमारा डिस्टेंस हो गया। अगर मैं आपसे पूछूं कि इसने डिस्प्लेसमेंट कितना कवर किया, कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ, तो क्या करेंगे, फाइनल पॉइंट को इनिशियल पॉइंट से मिला देंगे, वो हमारा क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट होता है। वो क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट होता है। तो डिस्प्लेसमेंट क्या हो गया, ए से बी तक, ठीक है। तो डिस्प्लेसमेंट को हम लोग डिफाइन कर सकते हैं the shortest distance between two point, the shortest distance between two point, इसे क्या बोलेंगे, डिस्प्लेसमेंट बोलेंगे। हिंदी में क्या बोलते हैं, विस्थापन। अब इसके अलावा कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको देखना है। जो डिस्प्लेसमेंट होता है, डिस्प्लेसमेंट होता है वो क्या होता है आपका, वेक्टर क्वांटिटी होता है। डिस्प्लेसमेंट जो होता है वो क्या होता है, वेक्टर क्वांटिटी होता है। डिस्टेंस जो होता है, जो डिस्टेंस होता है दूरी, ये आपका क्या होता है, ये आपका होता है स्केलर क्वांटिटी। डिस्टेंस क्या हुआ, स्केलर हो गया, डिस्प्लेसमेंट वेक्टर हो गया। इसके अलावा जो डिस्प्लेसमेंट होगा, विस्थापन, डिस्प्लेसमेंट जो होता है ये आपका पॉजिटिव भी हो सकता है, निगेटिव भी हो सकता है और जीरो भी हो सकता है। जो डिस्टेंस होगा, जो डिस्टेंस होगा ये हमेशा पॉजिटिव रहेगा। जो डिस्टेंस होगा वो हमेशा पॉजिटिव रहेगा। तो आपको याद क्या क्या रखना है, डिस्प्लेसमेंट वेक्टर क्वांटिटी होता है, डायरेक्शन होता है और मैग्नीट्यूड भी होता है। डिस्टेंस आपका स्केलर क्वांटिटी है, डिस्प्लेसमेंट पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है और जीरो भी हो सकता है, लेकिन डिस्टेंस हमेशा क्या होता है, पॉजिटिव होता है। इसके अलावा कुछ फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए। एवरेज वेलोसिटी या सिंपली वेलोसिटी अगर आपसे पूछ ले तो किसके बराबर होता है, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम के, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। अगर स्पीड पूछ ले तो, तो स्पीड बराबर होता है distance upon time, distance upon time. और वेलोसिटी किसके बराबर होता है, डिस्प्लेसमेंट डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। तो ये डिफरेंस आपको पता होना चाहिए। जो वेग होता है वेलोसिटी, ये डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम के बराबर होता है, और जो स्पीड होता है यह डिस्टेंस अपॉन टाइम के बराबर होता है। इसके अलावा एक और पॉइंट आपको पता होना चाहिए, जो रेशियो होता है डिस्प्लेसमेंट का, डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस का, यहाँ पे हम लोग मॉड लेते हैं, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट को मॉड में लेते हैं क्योंकि पॉजिटिव भी हो सकता है और निगेटिव भी हो सकता है। तो जो रेशियो होता है डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस का, ये हमेशा एक के बराबर या एक से छोटा होगा, और ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्वेश्चन पूछता है। अब इसे समझते हैं ऐसा क्यों होता है। एक एक्स्ट्रा पेज लेते हैं। मान लो यहाँ पे कोई पॉइंट ए है और एक पॉइंट बी है, तो किस केस में आपका डिस्प्लेसमेंट इक्वल होगा। मान लो को आप ए से बी तक गए, अगर आपसे पूछा जाए कि आपने कितना डिस्टेंस कवर किया, मान लो दोनों के बीच क्या है, डिस्टेंस एक्स है, तो आपने कितना डिस्टेंस कवर किया, तो एक्स कवर किया। आपने कितना डिस्प्लेसमेंट कवर किया, तो एक्स कवर किया। क्यों? डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, initial point to final point. तो ये इनिशियल पॉइंट क्या है, ये फाइनल पॉइंट क्या है, बी है। तो डिस्प्लेसमेंट भी आपका एक्स हुआ और डिस्टेंस भी आपका एक्स हुआ। अब डिस्प्लेसमेंट जीरो कब होगा, तो आप ए से बी तक गए, फिर बी से ए तक आ गए, तो इस केस में क्या होगा, आपका डिस्प्लेसमेंट जीरो हो जाएगा। डिस्प्लेसमेंट जो होगा वो आपका क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। क्यों होगा, ए से निकले फिर ए पे पहुंच गए, मतलब इनिशियल और फाइनल पॉइंट में कोई डिफरेंस नहीं है, जीरो है, तो आपका डिस्प्लेसमेंट जीरो हो गया। लेकिन डिस्टेंस आपने कितना कवर किया, तो डिस्टेंस आपने कवर किया है, डिस्टेंस आपने कवर किया है कितना, टू एक्स। डिस्टेंस आपने कवर किया है टू एक्स। तो इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, आपको पता होना चाहिए। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन क्या आपसे पूछ रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, which of the following statement is correct. पहला क्या है, औसत वेग समय अंतराल से विभाजित दूरी है। Average velocity is distance divided by time time interval. तो अभी मैंने बताया था जो वेलोसिटी होता है वो क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, या एवरेज वेलोसिटी जो होता है displacement divided by time interval. तो यहाँ पे क्या है, डिस्टेंस है, होना क्या चाहिए, डिस्प्लेसमेंट होना चाहिए। यहाँ पे आपका होना चाहिए डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट होना चाहिए। तो ये तो आपका गलत हो गया। बी पे आते हैं, speed is always greater than the magnitude of velocity. अभी गलत है। अच्छा, ये गलत क्यों है कि अगर, अगर मान लो कि जब वेलोसिटी क्या बोला है, डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस इक्वल हो, अगर डिस्टेंस, डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट इक्वल हो, डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट आपका इक्वल हो, जो कंडीशन मैंने बताया हुआ है, उस केस में क्या होगा, स्पीड और वेलोसिटी जो है ना वो क्या होगी, बराबर होगी। किस केस में, जब डिस्टेंस क्या हो, डिस्प्लेसमेंट के इक्वल हो। लेकिन यहाँ पे क्या बोल रहा है, speed is always greater, greater than the magnitude of velocity. ठीक है, तो ये गलत हो गया, हमेशा नहीं होता है। ठीक है, ये पॉइंट गलत है, क्योंकि जब डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट के बराबर होगा, दूरी जब विस्थापन के बराबर होगा, तो स्पीड किसके बराबर होगा, वेलोसिटी के बराबर होगा, गति वेग के बराबर होगा। तो इसलिए आपका भी गलत है, यहाँ पे ऑलवेज नहीं होगा। ऑप्शन सी पे आते हैं, a particle with non zero velocity can have zero speed. गैर शून्य वेग वाले एक कण की गति शून्य हो सकती है, पॉसिबल ही नहीं है। ठीक है, अगर किसी पार्टिकल का वेलोसिटी अगर कुछ भी हो तो जाहिर सी बात है स्पीड भी होगा, तो ये आपका सी भी गलत है। डी पे आते हैं, डी क्या बोल रहा है, average velocity can be equal to average velocity. देखो अभी बताया था मैंने, जब डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट के इक्वल हो तो उस केस में क्या होता है, औसत वेग औसत गति के बराबर होता है। तो आपसे पूछ के आ रहा है कि कौन सा कथन सही है, तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, एक व्यक्ति ढीली रेत पर खड़ा है और उसके पैर रेत में गहराई तक चले जाते हैं, लेकिन जब वह रेत पर लेटता है तो उसका शरीर रेत में उतनी गहराई तक नहीं जाता है। इसकी वजह है, a person stands on a loose sand and his feet go, go deep into the sand, but when he lies down on the sand his body will not go that deep in the sand. This is due to. आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन है फोर्स, ऑप्शन बी है थ्रस्ट, ऑप्शन सी है प्रेशर, ऑप्शन डी है एरिया। सही आंसर क्या होगा, तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, प्रेशर। ऐसा क्यों होता है, तो प्रेशर किसके बराबर होता है, फोर्स पर यूनिट एरिया के। तो जब वो लेट जाता है तो एरिया बढ़ गया आपका, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन बढ़ गया, तो प्रेशर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, जिसकी वजह से उतनी गहराई तक नहीं जाता है। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, अधिकांश तरल पदार्थों के लिए चिपचिपाहट बढ़ने के साथ बढ़ती है। For most liquids viscosity increase with increasing. देखो क्वेश्चन क्या आपसे पूछ रहा है कि किस चीज़ के बढ़ने से जो लिक्विड की विस्कोसिटी होती है वो इंक्रीज होती है, प्रेशर, टेम्परेचर, सरफेस टेंशन। तो जब प्रेशर इंक्रीज होगा तो आपका क्या होगा, विस्कोसिटी भी आपका इंक्रीज करता है। जब टेम्परेचर इंक्रीज होगा तो इंटरमोलिकुलर फोर्स जो होता है, मॉलिक्यूल के बीच का जो फोर्स, वो आपका डिक्रीज करता है, तो जिसकी वजह से विस्कोसिटी क्या होती है, डिक्रीज करती है, ना कि इंक्रीज होती है। तो ये गलत हो जाएगा। तीसरा क्या है, सरफेस टेंशन। अच्छा, सरफेस टेंशन क्या है, यह लिक्विड की टेंडेंसी होती है टू मिनिमाइज सरफेस एरिया। इसमें क्या होता है, जो लिक्विड मॉलिक्यूल है वो आपस में अट्रैक्ट होते हैं, इंटरमोलिकुलर फोर्स इंक्रीज होता है, जिसकी वजह से क्या होता है, जो विस्कोसिटी होती है वो इंक्रीज होती है। तो आपका थर्ड भी सही है, तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, वन एंड वन एंड थ्री सही आंसर हो जाएगा option B. Surface tension basically क्या होता है? Force per unit length formula में। इसके अलावा भी और भी कुछ है, इसे कभी दूसरे लेक्चर में डिटेल से पढ़ेंगे सरफेस टेंशन को। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया ऊष्मा उत्सर्जित करती है? Which of the following process release heat. पहला क्या है? संघनन, दूसरा है वाष्पीकरण वेपोराइजेशन, तीसरा क्या है? फ्रीजिंग, चौथा क्या है? मेल्टिंग गलन। तो देखो यहाँ पे एक ट्रिक सीख लेते हैं, जो पदार्थ की तीन अवस्थाएं होती है, सॉलिड, ये आपका हो गया सॉलिड, ये आपका हो गया लिक्विड और ये आपका हो गया गैस। तो जब सॉलिड से लिक्विड की तरफ जाएंगे या लिक्विड से गैस की तरफ जाएंगे तो इस केस में क्या होता है, ऊष्मा एब्जॉर्ब होता है। इस केस में क्या होगा, ऊष्मा एब्जॉर्ब होगा, एब्जॉर्ब होगा। लेकिन जब इसके अपोजिट जाएंगे, जैसे गैस से लिक्विड और लिक्विड से सॉलिड, तो इस केस में क्या होता है, ऊष्मा जो होता है आपका उत्सर्जित होता है, रिलीज होता है। इस केस में क्या होगा, हीट जो आपका होगा वो रिलीज होगा। तो सिंपल सा कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए, जब सॉलिड से लिक्विड की तरफ जाएंगे, लिक्विड से गैस की तरफ जाएंगे या सॉलिड से गैस की तरफ जाएंगे तो हीट क्या होगा, ऊष्मा क्या होगा, एब्जॉर्ब होगा, अवशोषित होगा। और जब गैस से लिक्विड की तरफ जाएंगे, लिक्विड से सॉलिड के, सॉलिड की तरफ जाएंगे या गैस से डायरेक्ट सॉलिड की तरफ जाएंगे तो क्या होगा, हीट रिलीज होगा। अब आते हैं ऑप्शन पे। ऑप्शन क्या है, संघनन। तो संघनन में क्या होता है आपका, जैसे मान लो कि गैस है, गैस लिक्विड में चेंज हो गया, ठीक है, तो ये आपका हो गया संघनन। तो इस केस में क्या हुआ, गैस लिक्विड में चेंज हो गया, मतलब इसमें रिलीज हुआ है हीट, ठीक है। तो पहला जो आपका है इसमें क्या होगा, हीट रिलीज होगा। अब देखो वेपोराइजेशन, वेपोराइजेशन के केस में क्या होता है, लिक्विड से गैस में चेंज होता है, मतलब लिक्विड से जब गैस की तरफ जाएगा तो यहाँ पे हीट आपका एब्जॉर्ब होगा, तो सेकंड तो होगा नहीं। तीसरा क्या है, फ्रीजिंग। फ्रीजिंग में क्या होता है, वाटर सॉलिड में चेंज हो गया, ठीक है, अ, आइस में, तो ये क्या होता है, लिक्विड सॉलिड में चेंज होना, मतलब ये क्या हो गया, फ्रीजिंग क्या हो गया आपका, इसमें हीट रिलीज होगा। क्यों? क्योंकि लिक्विड से सॉलिड में चेंज हुआ है तो हीट आपका रिलीज होगा। तो तीसरा भी आपका सही है, इसमें क्या होगा, इस प्रोसेस में हीट रिलीज होगा। मेल्टिंग में क्या होता है, आइस है, आइस, आइस क्या है, सॉलिड है, फिर ये वाटर में कन्वर्ट हो गया, मेल्ट हो गया। इसका मतलब क्या हुआ, सॉलिड से लिक्विड में कन्वर्ट हुआ, तो इस केस में क्या होगा, इस केस में आपका हीट एब्जॉर्ब होगा, ना कि रिलीज होगा। तो चौथा भी गलत है, कौन सा सही है, पहला और तीसरा। तो सही आंसर यहाँ पे क्या होगा, ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा 1 एंड 3। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। वह प्रतिक्रिया जिसमें दो यौगिक अपने आयनों का आदान प्रदान करके दो नए यौगिक बनाते हैं कहलाती है। The reaction in which two compounds exchange their ions to form two new compound, compound is called, compound is called. आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए displacement reaction, option B है कॉम्बिनेशन रिएक्शन, ऑप्शन सी है रेडॉक्स रिएक्शन, ऑप्शन डी है डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन बोलते हैं। और इसे और किस नाम से जान, जानते हैं? मेटाथेसिस रिएक्शन के नाम से भी जानते हैं इसे, मेटाथेसिस रिएक्शन के नाम से भी इसे जानते हैं। वह प्रतिक्रिया जिसमें दो यौगिक अपने आयनों का आदान प्रदान करके दो नए यौगिक बनाते हैं क्या कहलाते हैं? Double displacement reaction. Option D आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। और इसे और किस नाम से जानते हैं? मेटाथेसिस रिएक्शन के नाम से। एग्जाम्पल आपका है B A C L two plus N A two S O, N A two S O four react करके क्या बनाते हैं? Barium sulphate, B A S O four plus two N A C L. किसका एग्जाम्पल है? डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का एग्जाम्पल है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अम्लीय घोल में, अम्लीय घोल में फेनोल्फेथलीन है, phenolphthalein in acidic solution is. आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन है पिंक कलर, ऑप्शन बी है कलरलेस, ऑप्शन सी है पीला रंग येलो कलर्ड, ऑप्शन डी है नन ऑफ these, इनमें से कोई भी नहीं। क्वेश्चन क्या आपसे पूछ रहा है, जो फेनोल, फेनोल्फेथलीन है ये एसिडिक सॉल्यूशन में कैसा होता है? तो ये आपका होता है एसिडिक सॉल्यूशन में कलरलेस। सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। Phenolphthalein in acidic solution is colourless, option B आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगर यहीं पे आपका होता बेसिक सॉल्यूशन तो फिर आंसर क्या होता? फिर आपका आंसर होता बेसिक सॉल्यूशन में क्या होता है, आपका कलर चेंज हो जाता है पिंक में, कलर चेंज टू पिंक। अब देखते हैं लिटमस टेस्ट के, टेस्ट के बारे में थोड़ा देख लेते हैं। जो लिटमस टेस्ट होता है इसमें क्या होता है, जो एसिड होता है यह चेंज कर देता है, change the colour of blue litmus to red. Acid क्या करता है, ब्लू लिटमस को, ब्लू लिटमस को किसमें चेंज कर देता है, रेड में। और बेस में क्या होता है, बेस में आपका होता है रेड लिटमस को ब्लू में चेंज कर देता है। लिटमस, लिटमस टेस्ट की बात हो रही है, रेड लिटमस को, रेड लिटमस को किसमें चेंज कर देता है, ब्लू में।
ब्लू में। तो याद क्या रखना है, लिटमस टेस्ट में क्या होता है, जो एसिड होता है change the colour of blue litmus to red. अच्छा, अगर आपसे एग्जाम में पूछ लेता इस तरीके से कि लिटमस टेस्ट में जो एसिड होता है या रेड लिटमस को किस में चेंज करता है, तो रेड लिटमस को रेड लिटमस ही रखता है और ब्लू लिटमस को रेड में चेंज कर देता है। और बेस में क्या होता है, रेड लिटमस को ब्लू में चेंज करता है। अब देखते हैं मिथाइल ऑरेंज टेस्ट। यहां से एग्जाम में क्वेश्चन आता है, methyl, methyl orange, methyl orange test, ये क्या है आपका पीएच इंडिकेटर है। मिथाइल ऑरेंज क्या है, एक पीएच इंडिकेटर है, इंडिकेटर है। अब यहां से एग्जाम में क्या पूछता है, मिथाइल ऑरेंज टेस्ट से जो न्यूट्रल सॉल्यूशन होता है, न्यूट्रल सॉल्यूशन होता है, इसमें इसका कलर क्या होता है, ऑरेंज होता है, ऑरेंज होता है, न्यूट्रल सॉल्यूशन है। एसिडिक में कैसा होता है, एसिडिक सॉल्यूशन में, एसिडिक सॉल्यूशन में रेड इन कलर, और आपका बेसिक सॉल्यूशन में, बेसिक सॉल्यूशन में आपका होता है yellow in colour, yellow in colour. ठीक है, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको याद रखना है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जेनेटिक इंजीनियरिंग में निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? Which of the following is used in genetic engineering. तो यहाँ पे मैं सीधे आंसर बता रहा हूँ, प्लाज्म, अ, प्लाज्मिड, ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। और प्लाज्मिड क्या है, प्लाज्मिड क्रोमोसोमल डीएनए से अलग किए गए डीएनए अणु को संदर्भित करता है जिसमें स्वयं को दोहराने की क्षमता होती है, रिप्लिका बोलते हैं। तो यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी। और आज के आखिरी क्वेश्चन पे आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा पौधे के लिए मैक्रोन्यूट्रिएंट है? Which of the following is a macronutrient for plant. आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन है सोडियम, ऑप्शन बी है जिंक, ऑप्शन सी है बोरॉन, ऑप्शन डी है कार्बन। सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा कार्बन। मैक्रो मैक्रोन्यूट्रिएंट में कौन कौन से आते हैं, तो आपका हो गया कार्बन हो गया, हाइड्रोजन हो गया, ऑक्सीजन हो गया, नाइट्रोजन हो गया, फॉस्फोरस हो गया, सल्फर हो गया, पोटेशियम हो गया और कैल्शियम भी हो गया, मैग्नीशियम हो गया। ये सब क्या आते हैं, मैक्रो न्यूट्रिएंट में आते हैं। और माइक्रो में कौन कौन से आते हैं, तो सोडियम, बोरॉन और जिंक, ये आते हैं आपके माइक्रो में, माइक्रो में आते हैं। तो ये तो था हमारा आज का लेक्चर। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल Pratik IQ को ज्वाइन कर सकते हैं, Pratik IQ current affair को ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे आपको जनवरी से लेके दिसंबर 2023 तक का करंट अफेयर मिल जाएगा। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।